अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, ये है एक 3x3 classical Rubik's cube and इसे आप लेस देन 1 मिनट में सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले इसकी कलर स्कीम की इंपॉर्टेंस देखते हैं। अगर आपने यूँ होल्ड किया हुआ है तो ऊपर येलो, सामने ब्लू और नीचे अगर वाइट है तो R for right, R for red, left पे ऑरेंज एंड एक ही कलर बचता है बैक पे ग्रीन, because 6 colours हैं। ये हमारी राइट लेयर है, left layer, front, back, up and down layer है। राइट का मतलब होगा इस लेयर को यहाँ से एज्यूम करके क्लॉकवाइज मूव कर दें and R prime anti clockwise. Similarly left L for clockwise, left L prime for anti clockwise, U clockwise, U anti clockwise, front clockwise and front anti clockwise. Down and back layer beginner method में यूज़ नहीं होती, तो इनकी कोई भी टेंशन नहीं लेनी इस लेवल पे। इसमें ये सेंटर है, ये एजेस हैं एंड ये कॉर्नर्स हैं। सिमिलरली हर लेयर पे ऐसे ही है, edge, corner, corner, similarly edge, corner, edge, corner, edge and ये सेंटर, सबका ही सेम सीन है। एंड इसमें सबसे पहला स्टेप है कि आपने White Cross बनाना है। कुछ लोग इसे क्रॉस बोलते हैं, कुछ लोग प्लस बोलते हैं, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। इस चीज़ को हम क्रॉस कह रहे हैं। यहाँ पर क्रॉस लाने के लिए आपने यहाँ पर वाइट एजेस लाने हैं, तो ये बहुत ही इंट्यूटिव तरीका है, आप इसे ईजिली ला सकते हैं। कहीं भी आप एज देखें उसको इस तरफ रोटेट कर दें। अब फॉर एग्जांपल ये एज है तो आप इसको यहाँ लाना चाहते हैं तो आप जस्ट इसे यहाँ ला दें, कोई भी प्रॉब्लम नहीं, इसको यूँ कर दें। ये एज है, इसको आप यहाँ ला दें एंड ये एज है, इसको आप यहाँ ला दें एंड लास्टली ये है, इसको यहाँ लाना है तो यहाँ लाएंगे because वो तो ऑलरेडी बना हुआ था। कॉर्नर्स की टेंशन नहीं लेनी अगर कॉर्नर भी वाइट आ रहे हैं, because हमारा पर्पस था White Cross बनाना। नेक्स्ट फिर आपने जो वाइट एजेस परम्यूट किए हैं उनके जो कोरेस्पॉन्डिंग एजेस हैं, मतलब सेंटर्स के अकॉर्डिंगली, वो भी सेम आ रहे हों कलर्स के रिस्पेक्ट से। फॉर एग्जांपल जैसे ये एज है तो इसका यहाँ ब्लू कलर है एंड ये ब्लू के सेंटर से भी अलाइन कर रहा है। इसी तरह अदर कलर्स को भी करना चाहिए। अब ये फॉर एग्जांपल नहीं मैच हो रहा ना अपने इस कलर से, तो आप इसे 180 डिग्री यानी 90, 180 डिग्री यानी डाउन लेयर में मूव कर दें। अब फिर इसे मूव करके देखें क्या ये मैच हुआ, ऑलरेडी हो गया। आप इसको ऊपर फिर परम्यूट कर दें। इसे ऊपर करेंगे तो ये चीज़ नीचे आ जानी है ऑब्वियसली। अगर इसे 180 डिग्री करेंगे ये चीज़ ऊपर जाएगी तो ये तो एज नीचे ही आना है। अब फॉर एग्जांपल पहली टर्न में भी यहाँ पर आपको ये नहीं मिलता, यहाँ पर भी आपको ये मिल सकता है, यहाँ पर भी आपको मिल सकता है। सो ये आपके लक पे डिपेंड करता है। मैंने इसे 180 डिग्री ऊपर किया। अब रेड एंड वाइट के लिए मैंने रेड का सेंटर पीस ढूंढना है, यहाँ नहीं है, यहाँ भी नहीं है, यहाँ है, तो इसको जो ही मैं इधर 180 डिग्री करूँगा तो ये ऑरेंज भी नीचे आ जाएगा। ये अलाइन हो गया, ऑरेंज नीचे आ गया एंड ऑरेंज का ये अवेलेबल था, इसे मैंने ऊपर कर दिया एंड इसके अलावा ब्लू था वो ऑलरेडी सही था। तो यहाँ पर ख़त्म होता है first step. And by the way अगर आप ये जानना चाहते हैं क्या कितना पॉसिबल टाइप्स हैं इनकी परम्यूटेशंस की और कितने कलर कॉम्बिनेशन से आप इनके परम्यूटेशन बना सकते हैं, इनको अलाइन कर सकते हैं, कलर्स मैच कर सकते हैं, तो यहाँ पर अवेलेबल वीडियो को आप क्लिक करें। ये एक्चुअल में सी फॉप मेथड में क्रॉस मैंने बनाने की मल्टीपल वेज बताए हैं जो कि मैं सारे इस वीडियो में अभी एक्सप्लेन नहीं कर सकता, एंड एडिशनली लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में आपने वाइट लेयर ही कंप्लीट करनी है। अब यहाँ पर वाइट लेयर आपकी ऑलरेडी भी कंप्लीट आपको नज़र आ सकती है, बट स्टिल उसके यहाँ पर ये कलर्स मैच नहीं कर रहे होंगे। फॉर एग्जांपल अगर वाइट लेयर का ये कॉर्नर पीस आपको ऑलरेडी सही नज़र आ रहा है, बट यहाँ रेड है, ये ब्लू है, बट यहाँ पर ग्रीन एंड यहाँ ऑरेंज होना चाहिए था because उसके करस्पॉन्डिंग कलर्स वही आ रहे हैं। तो आपने सबसे पहले यहाँ पर ये एनालाइज करना है कि ये कॉर्नर पीस यहाँ पर लगना है, यहाँ रेड आना है उसने, यहाँ ब्लू आना है एंड यहाँ वाइट आना है। तो इस कॉर्नर पीस को मैं अपर लेयर के कॉर्नर्स में फाइंड करूँगा। अब अपर लेयर में ये कॉर्नर है बट कलर्स नहीं आ रहे, ये भी है एंड ये दो भी है, इनमें कलर्स मैच नहीं हो रहे। तो हम देखते हैं कि ये मे भी किसी डाउन लेयर के कॉर्नर में ऑलरेडी परम्यूटेड हो बट वो सही अलाइन ना हो कलर्स के अकॉर्डिंगली। एंड पहले ही देख लिया था कि यहाँ पर ये ऑलरेडी पीस है, तो इसको सिंपल एल्गोरिदम से आप हटा देंगे, रिमूव कर दिया। एंड अब इसे इसने इधर लगना है तो इसको पहले हम इधर लाएंगे because red and blue and white ने यहाँ पर उसका कॉर्नर पीस आना है, तो हम इस कॉर्नर पीस ने जो यहाँ आना है उसको पहले यहाँ ले आएंगे उनके नेबरिंग में। सो ये कॉर्नर पीस है, चाहिए यहाँ हो यहाँ हो, जहाँ भी उसको आपने यहाँ लाना है। थ्री केसेस आते हैं, वाइट आइदर फ्रंट पे हो, वाइट राइट पे फेस कर रहा हो, वाइट अप पे फेस कर रहा हो। प्रेजेंट में वाइट सामने फेस कर रहा है तो इसको आपने यूँ सॉल्व करना है, ये अलाइन हो गया डाउन में। इस केस में वाइट राइट पे फेस कर रहा है तो नेबरिंग में लाकर यूँ अलाइन कर देना है। अब ये एक पर्टिकुलर केस है जिसमें वाइट अप पे फेस कर रहा है, इसको आइदर हमने राइट पे लाना है, आइदर हमने फ्रंट पे लाना है। तो उसके लिए आप इसको जस्ट यूँ करें एंड इसे नीचे कर दें। इससे क्या होगा, वाइट आपके राइट पे आ जाएगा। सो सिंपल एल्गोरिदम से आप वाइट को नीचे फिक्स कर दें, यहाँ आपका स्टेप कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में आप देख सकते हैं कि हमने फर्स्ट लेयर तो बना ली थी, सेकंड लेयर हमने कंप्लीट करनी है। यहाँ पर हमने एजेस को परम्यूट करना है अपने सही पोजीशन पे। सो एजेस अगर यहाँ पर परम्यूट होने हैं तो इसका मतलब एजेस अपर लेयर में कहीं अवेलेबल होंगे। अगर अपर लेयर के एजेस में कहीं नज़र नहीं आ रहे तो मतलब कहीं पर ऑलरेडी फिक्स्ड हुए होंगे। अब फॉर एग्जांपल ये ग्रीन एंड रेड है, यहाँ पर ग्रीन एंड रेड का एज पीस आना है, ऊपर फाइंड करते हैं, ये ग्रीन रेड नहीं है, ये भी नहीं है, ये है और ये भी नहीं है, तो ये है पड़ा, इसको आपने इनके अकॉर्डिंगली लाना है। अब ये तो अकॉर्डिंगली आ गया बट कलर के अकॉर्डिंगली लाना है। ये भी तो ग्रीन रेड है, ये भी तो ग्रीन रेड है, तो आपने इसको यहाँ लाना है जो कि डाउन का इसका कलर मैच कर रहा हूँ, यहाँ आ गया, ये मैच हो गया। अब इस पीस ने यहाँ जाना है, ये याद रखिएगा अगर इस पीस ने यहाँ जाना है तो इसको हम उधर करेंगे, अगर इस पीस ने यहाँ जाना होता तो हम इसको इधर करते हैं। प्रेजेंट केस में इसको हम उधर करते हैं because इसने यहाँ आना है, यहाँ आना है, इसको उधर किया, इसी लेयर में आना था ना, इस लेयर को हम ऊपर करेंगे, तो उसे जो वहाँ किया था उसे हम वापस ले आते हैं और फिर इस लेयर को भी हम वापस ले आते हैं। सी ये मैच हो गया वाइट के साथ। अब इस दो पीसेस को हमने एज एंड कॉर्नर को, जो कि कॉर्नर भी डिस्टर्ब हमने कर दिया बनाया हुआ, तो एज तो उसके साथ हमने फिक्स कर दिया, तो हम इन दोनों को साथ कैसे फिक्स करेंगे? इसको आप यहाँ ले जाएं, इस साइड पर मूव करें, इस लेयर में फिक्स होना है ना इन दोनों ने, तो इस लेयर को ऊपर करें एंड इसे यहाँ फिक्स कर दें। ये बहुत ही सिंपल है। अब इस केस में आप देख सकते हैं कि इस ग्रीन एंड ऑरेंज के पेयर ने यहाँ फिक्स होना है। पहले तो आप इसे अपर लेयर में से ढूंढ कर लाएंगे, इसने यहाँ फिक्स होना है तो इसे वहाँ ले जाएंगे। इस लेयर को ऊपर ले आए जहाँ उसने फिक्स होना तो उसको जो वहाँ ले गए थे उसे वापस लाएंगे एंड इस लेयर को जो ऊपर ले आए थे इसे भी वापस कर देंगे। पेयर बन गया ना। अब इसने यहाँ लगना है तो इसको हम वहाँ करेंगे, खुद भी यहाँ देखेंगे एंड इसे इस लेयर में फिक्स कर देंगे। यहाँ पर आपका ये एज भी फिक्स हो गया। अब दो एजेस रहते हैं, ब्लू एंड ऑरेंज का एंड ब्लू एंड रेड का। ब्लू एंड ऑरेंज का सेम एल्गोरिथम से हम यहाँ फिक्स कर देंगे एंड then आप देख सकते हैं कि ब्लू एंड रेड का ये पीस है और इसने यहीं ही फिक्स होना है, बट ये रॉन्ग परम्यूटेड है। कुछ ऐसा भी केस आएगा कि फॉर एग्जांपल ये यहाँ पर परम्यूट हुआ होता और ये वाला पीस यहाँ पर होता, या ये कहीं और परम्यूट होता और ये जो एज पीस है ये ऊपर सही जगह पे कहीं ना कहीं अवेलेबल होता। तो जो भी होता कि हमने इसे यहाँ से निकालना है, इसको निकालने के लिए हम कोई भी फॉर एग्जांपल ये या कोई भी हम एज पीस इधर पहले परम्यूट करेंगे, तो जो ही यहाँ परम्यूट करेंगे ये आउटसाइड आ जाएगा, फिर हम इसको करेक्टली लगा देंगे। मैंने इसको इधर परम्यूट करना है, ये यहाँ परम्यूट हो गया। अब हमारे पास ये पीस ऊपर फ्री हो गया, इसने यहाँ लगना है, इसको वहाँ ले जाएंगे एंड सेम टेक्निक से आप इसे फिक्स कर देंगे। यहाँ पर आपकी सेकंड लेयर भी कंप्लीट हो जाएगी। नेक्स्ट स्टेप में आपने अपर लेयर का येलो क्रॉस बनाना है। अगेन मैं बता रहा हूँ, येलो क्रॉस भी आप बोल सकते हैं, येलो प्लस भी बोल सकते हैं। एंड इसमें आपके पास 3 डिफरेंट केसेस आएंगे, आइदर हॉरिजॉन्टल लेयर या जस्ट डॉट आएगा, सेंटर पीस होगा जस्ट, या आपके पास एल का केस आएगा। तो प्रेजेंट केस में आपके पास हॉरिजॉन्टल लाइन आ रही है, जैसे भी आ रही है आप यहाँ से भी अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ से भी अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कर दें एल्गोरिथम, यहाँ येलो क्रॉस आपका बन गया। सेकंड लेयर सॉल्व करने के बाद एक ये भी केस आ सकता है कि आपके सामने एल शो हो रहा हो, ये यूँ भी शो हो सकता है, यूँ भी हो सकता है और यूँ भी हो सकता है, जैसे भी हो आपको एक एल शो हो रहा होगा। तो इसको आप यूँ होल्ड करेंगे, यानी फ्लिप्ड एल करेंगे। जैसे भी आपको नजर आ रहा है जस्ट आपने इसे यूँ रखकर एल्गोरिथम इस साइड से अप्लाई कर देना है। Again complete. इस केस में जस्ट आपने एल्गोरिथम सेम ही अप्लाई कर देना है। वन टाइम फ्लिप्ड एल के केस पे लीड कर देगा एंड फ्लिप्ड एल को रखें ऐसे एंड अगेन एल्गोरिथम अप्लाई कर दें, कंप्लीटेड। नेक्स्ट स्टेप में येलो क्रॉस के इन एजेस को इस सेंटर के करेक्ट कलर से परम्यूट करना है। यहाँ पर अगर आपको एक एज सही परम्यूट हुआ मिल रहा है और बाकी कोई सही नहीं मिल रहा है, इसका मतलब आपने इसे गलत होल्ड किया हुआ है। इसको आइदर आप यूँ रोटेट करें या इसे यूँ रोटेट करके देखें, कोई दो मिल रहे होंगे ऑलरेडी। क्या मतलब, अगर मैं इसे यूँ रोटेट करता हूँ क्या कोई दो मिल रहे हैं? नहीं मिल रहे। मैं इसे यूँ रोटेट करता हूँ, बिल्कुल ऑरेंज एंड ग्रीन का पेयर मिल रहा है। सो इसका मतलब आपने जस्ट इसे रॉन्ग होल्ड किया हुआ था, आप इसे सही होल्ड करके देखें, रोटेट करके देखें और आपको सही एजेस मिल जाएंगे। अब इनमें भी दो केसेस आते हैं, आइदर ये दो एजेस आपको साथ हुए में मिलेंगे या ये आपको अपोजिट मिलेंगे। तो यहाँ पर जो आप एल्गोरिदम अप्लाई करेंगे, अगर दो साथ हैं तो यहाँ पर एक दफ़ा सॉल्व साइड पर, जो ही सॉल्व साइड पर अप्लाई करेंगे ये ऑरेंज का सॉल्व नहीं रहेगा, ग्रीन का सॉल्व रहेगा, तो रेड पे स्विच हो जाएगा, यहाँ रेड सही आ जाएगा। Then फिर आपने अनसॉल्व लेयर पे अप्लाई करना होगा। Let's see, यहाँ पर U2 का मतलब है अपर लेयर को दो दफ़ा मूव करना, आइदर क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ऑरेंज से हट गया, रेड पर आ गया। सॉल्व लेयर पे एक दफ़ा लगा लिया, अब हम अनसॉल्व पर यहाँ लगाएंगे, कुछ भी नहीं बना, इसमें टेंशन नहीं लेनी, एक मूव करें सारे एजेस परम्यूट हो जाएंगे। इस केस में आप देख सकते हैं कि अपोजिट एजेस करेक्टली परम्यूट हो रहे हैं। तो यहाँ पर हम सॉल्व्ड जगह पर, यानी इस जगह पर दो दफ़ा एल्गोरिथम अप्लाई करेंगे एंड then unsolved पर एक टाइम। लास्ट केस में एक दफ़ा सॉल्व पर, एक दफ़ा अनसॉल्व पर हमने अप्लाई किया था। 2 times, second time, okay, and unsolved पर कंप्लीटेड। नेक्स्ट स्टेप में जो कि सेकंड लास्ट स्टेप है, आपने नेबरिंग कॉर्नर्स लाने हैं। नेबरिंग कॉर्नर्स का मीनिंग ये है, फॉर एग्जांपल ग्रीन रेड है ना एंड येलो, तो यहाँ पर आपने ग्रीन रेड एंड येलो का नेबर पीस लाना है, चाहे वो सही परम्यूट हो चाहे वो ना हो। इसी तरह ऑरेंज एंड ग्रीन का भी यहाँ लाना है, सबका ऐसे करना है। एंड इसमें भी केसेस आते हैं, या तो आपके पास एक ना एक नेबर सही अलाइंड होगा पड़ा तो आपने वहीं एल्गोरिदम अप्लाई कर देना है, या आपके पास कोई भी नेबरिंग कॉर्नर नहीं होगा तो आपने रैंडमली अप्लाई कर देना है। प्रेजेंट केस में कोई भी नेबरिंग कॉर्नर अवेलेबल नहीं है, जस्ट रैंडमली एल्गोरिदम अप्लाई कर देंगे। अब आप देख सकते हैं एक पीस नेबरिंग कॉर्नर में आ गया है। ऐसा हो सकता है कि ना भी आए तो आप अगेन रैंडमली अप्लाई कर दें। अगर आ जाता है कोई पीस नेबरिंग कॉर्नर में तो आपने उसी पर एल्गोरिदम अप्लाई करना है। अब आप देख सकते हैं कि नेबरिंग क्या, ये तो पूरा कंप्लीट ही हो गया है, ये भी पूरा कंप्लीट ही हो गया है, तो जो बाकी बचे वो नेबरिंग हो सकते हैं। हो सकता है आपका यहाँ क्यूब कंप्लीट भी हो जाए तो वेल एंड गुड, नहीं होता तो नेबरिंग में आ जाएंगे। The very final and last step आपका है येलो लेयर कंप्लीट करना, और यहीं पर लोग बहुत गलती करते हैं because इस ये लास्ट ऐसा स्टेप है जिसमें पूरा क्यूब स्क्रैम्बल अगेन हो जाएगा एंड फिर आपके एक मूव से पूरा ही बन जाएगा। बट आपने अपने हाथों को ऐसे बिल्कुल टाइटली फर्मली रखना है ताकि आप बाकी क्यूब पर अटेंशन ना दे सकें, और अगर आप भूल गए कि कहाँ से अप्लाई कर रहे थे एल्गोरिदम तो आपका क्यूब फिर स्टार्ट पे आ जाएगा। येलो लेयर बनाने के लिए आपने जस्ट आपने जो कॉर्नर बनाना है ना उसको आपने राइट पे रखना है और यहाँ एल्गोरिदम अप्लाई करना है। ये बन जाए फिर आपने इधर मूव करना है, ये बना हुआ है कोई प्रॉब्लम नहीं, नेक्स्ट पे चलें, ये बन जाए, नेक्स्ट पे चलें। अगर ये बना हुआ है तो आपका पूरा क्यूब बन गया होगा तब तक, अगर ये नहीं बना हुआ तो आप इसमें भी अप्लाई करके आप इसे सॉल्व कर लेंगे। प्रेजेंट केस में आप देख सकते हैं मैं यहाँ से शुरू करूँ या मैं यहाँ से, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। Let's see यहाँ से शुरू करते हैं।
यहाँ येलो नहीं आया, अगेन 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 येलो आ गया। एंड बाकी cube को आपने देखने की गलती नहीं करनी। फ्रंट ये बना हुआ है, ओके, फ्रंट इसको बनाते हैं, ओके बना हुआ है, कंग्रेचुलेशंस।